हलो फ्रेंट, स्वागा थे मैं चैनल रवी इंटीग्रेटेड फार्मिंग पे तो आज मेरी मुर्गिया को 55 दिन हो चुकी है तो आज हम जानेंगे इस वीडियो में फ्रेंट्स कि 55 दिन में मेरी मुर्गी का बेट गेन कितना हुआ है क्या-क्या दाना दिया है, कौन कुछ से मेडिसीन दिये है और कितना बैक दाना ये खा चुकी है फ्रेंट्स तो तमाम चीजे आज जानेंगे इस वीडियो में और आज का वीडियो में पूरा यही रहेगा कि 55 दिन में मेरी मुर्गी कितना बेट गेन की है, अब तक के कितना बजन हो पाया है इसका फ्रेंट्स तो आज हम पूरे वीडियो में आपको दिखाएंगे कि मेरी मुर्गी कितना हुई है वो अंत में बताएंगे वीडियो के कि मेरी मुर्गी का बजन 55 दिन में कितना हुआ है फ्रेंट्स तो देख सकते हैं फ्रेंड पूरे 55 दिन के बाद मेरी सुनाली मुर्गी इतना ग्रोथ कर चुकी है लगभग 5 दिन बाद आपको यही 2 महीने के करीब पहुँच जाएगी और 70-75 दिन में इसको हम सेल करना स्टार्ट कर देंगे फ्रेंड तब तक यह लगभग वही 700 ग्राम क आस-पास पहुच जाएगी फ्रेंड तो देख सकते हैं सभी मुर्गी कितना बढ़िया से घूम रहे है और इसको देखिए सभी में दाना पानी बरा हुआ है फ्रेंड देख सकते हैं यह उरती बहुत है फ्रेंड इसलिए जहां तहां यह चल जाती है देख सकते हैं पूरा हो जाता है तो आप 35 दिग्री तक ये temperature मतलब सह सकता है उसे ज़्यादा होगा तो ये मतलब जमीन को खत-खत के मतलब घुसना स्टार्ट कर देगा और इसको 35 दिग्री से उपर होगा तो इसको problem होना स्टार्ट हो जाता है इसलिए छोटा में मानके चलिए 30 डिग्री रहता है और जब ये बड़े हो जाते हैं तो 35 दिग्री तक ये नॉर्मली सह सकते हैं उससे ज़्यादा ये नहीं कर सकते हैं प्रेंट्स कोई भी भाई अगर सुनाली मुर्गी का farming करना चाहते हैं तो जरूर करें और मैं जानकारी देते रहूंगा इस वीडियो के म आपको informative वीडियो मिलता रहे और सुनाली मुर्गी के बारे में सही जानकारी आपको हम बताते रहेंगे वीडियो के माद्यम से प्रेंट्स तो जाइए वीडियो को सस्क्राइब कीजिए और पूरा देखें प्रेंट्स तो पचपन दिन हो चुके हैं प्रेंट्स और आपक गौहुम का दर्रा जो हता है फ्रेंट्स बोदे चुके हैं क्योंकि फ्री रेंज में अभी वेवस्था नहीं कर पाए हैं इसलिए इसको नहीं निकाल पा रहा हूँ इसलिए दाना पे ही रखा हुआ हूँ और आने वाले समय में इसको फ्री रेंज का वेवस्था करके इसक तीन केजी खा कर वही लागभग एक केजी बेट गेन करती है सुनाली मुर्गी का यही परमान है प्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं सारी मुर्गी डाना कैसे खा रही है कितना बड़ा हुआ है प्रेंट्स आप सो देख सकते हैं देखिए प्रेंट्स अच्छी खासी बेट मुर्गी का फार्मिंग करना चाहते हैं तो एक अच्छी बेलसा है आप लोग 100-200 से स्टार्ट करकर देख सकते हैं कि कितना इसमें प्रोफिट है कितना लाभ है कितना समय देना पड़ता है तीन महीना तो आपको लग ही जाएंगे चाहे आप 100-200 पाले या 1500 पाले उतना तो सम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और मैंने वीडियो बनाया है आई बटन में दे दूँगा कि 100 मुर्गी से आप कितना लाभ ले सकते हैं कितना इंकम ले सकते हैं 200 मुर्गी में कितना प्रोफिट है कितना लागत है सारी वीडियो का लिंक हम आई बटन में आपको दे देंगे तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स चाहे वो गोट फार्मिंग हो सुनाली मुर्गी फार्मिंग हो खेती किसानी से जुड़ी तमाम चीजों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से देते रहेंगे और आप सब अगर फार्मिंग के छेतर में है फ्रेंड्स तो चैनल को जरूर सस्क्राइब करें ताकि आपको informative वीडियो चैनल के माध्यम से मिलते रहें फ्रेंड्स इसी तरह के वीडियो देखने के चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और हम आप आपको बताते हैं कि 55 दिन में कितना बेट गेन की है मेरी सुनाली मुर्गी 600 पलस है फ्र इतना मेरी सुनाली मुर्गी या 55 दिन में 600 पलस हो चुक है फ्रेंड्स जो कि आप लोग देख सकते हैं और यह लगबग 55 दिन में 600 ग्राम हो चुक है मुर्गी 400